तो गाइस कैसे हो, फिर से एक नया वीडियो आपको स्वागत करते हो। गाइस फिर से इंडिया गवर्नमेंट ने 43 एप्लीकेशन बैन कर दिया इंडिया से। गाइस ये बहुत ही अच्छी खासा न्यूज़ है, क्योंकि मतलब इस बैन करना शुरू किया था टिकटॉक वीडियो, टिकटॉक एप्लीकेशन से। मतलब टिकटॉक एप्लीकेशन जब बैन किया था इंडिया से, तब मतलब फोर्टी नाइन एप्लीकेशन बैन कर दिया था। उसके बाद पबजी को बैन किया था। अब पबजी का आने में बहुत के लिए बहुत कुछ प्रोसेस चल रहा है, तो क्या होता है आगे देखते। पबजी के टाइम तो one four one eighteen application ban कर दिया था पबजी के साथ, ठीक है। लेकिन आप फिर से 43 एप्लीकेशन को इंडिया से बैन कर दिया। उनमें से पहले तो टिकटॉक था एंड उसके बाद आपको आया था जो snack video, उसको भी इस एप्लीके इन 49 एप्लीकेशन के अंदर बैन कर दिया। इस एप्लीकेशन को बैन करके इंडिया का जो सिक्योरिटी, डाटा सिक्योरिटी बहुत ही हाई लेवल पर तक जा रहा है। एंड ऑल्सो इंडिया में जो सॉफ्टवेयर डेवलपिंग का काम होता है वो बहुत ही हाई लेवल तक जा रहा है। इसलिए बोल रहा है कि आप इंडिया को जो एप्लीकेशन इनमें से है इसको यूज़ करें। क्यों इंडिया में स्नैप वीडियो के बदले में बहुत सारे एप्लीकेशन हैं जो इंडिया का। आपको एक एडवाइस दे रहा हूँ कि आप आपके फ़ोन में जो चाइनीज़ ऐप है वो सारे इंस्टॉल कीजिए, उसमें टाइम वेस्ट कुछ भी टाइम वेस्ट मत कीजिए। मतलब आपके टिकटॉक आया, टिकटॉक को बैन कर दिया, उसके बाद आपको क्या आ रहा है snack video. snack video तो snack video में फिर से आप बहुत ही मेहनत किया एंड उसके बाद उसको भी डिलीट कर दिया, मतलब इंडिया से बैन कर दिया। तो मतलब आप जो एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो, ठीक है, मतलब उसमें बहुत सारा मेहनत लगता है। जब कोई एप्लीकेशन आप डाउनलोड करोगे तो उस एप्लीकेशन के नाम के नीचे एक ब्लू कलर के टेक्स्ट दिखाई देगी, उस टेक्स्ट को कॉपी करके आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हो उस एप्लीकेशन चाइनीज़ से जुड़ा हुआ है कि नहीं। तो इस जब चाइनीज़ में जुड़ा हुआ होंगे तब उस एप्लीकेशन को यूज़ मत कीजिए, क्योंकि कभी भी उसको बैन कर सकते हैं इंडिया गवर्नमेंट। पहले जो ये टिकटॉक बैन किया एंड उसके बाद snack video, मतलब आप चाइनीज़ के जुड़े कोई भी एप्लीकेशन मत रखिए। अभी जो आप टिकटॉक जैसा कुछ वीडियो बनाना चाहते हो, मतलब आप अभी अभी जो यूट्यूब पर यूट्यूब शॉर्ट आ चुका है, तो गाइस आप यूट्यूब पर आओ एंड यूट्यूब शॉर्ट आ, आ चुका है एंड उसमें आप बहुत ही अच्छी तरह वीडियो बनाओ एंड उसको अपना चैनल को ग्रोथ करिए कि आप बहुत ही जल्दी इसमें ग्रोथ कर सकते हो, क्योंकि इस फीचर्स अभी अभी आया तो यूट्यूब, यूट्यूब का जो शॉर्ट वीडियो आप अपलोड करोगे उसको बहुत ही ज़्यादा प्रमोट कर रहा है। तो इसलिए बोल रहा हूँ आप जितना जल्दी हो सके यूट्यूब पर आओ and YouTube short short video बनाओ एक मिनट के अंदर एंड उसको यूट्यूब शॉर्ट में अपलोड करो एंड अपने चैनल को ग्रोथ करो। एक्स्ट्रा जो चाइनीज़ ऐप है उसको यूज़ मत करो, क्योंकि इसमें बहुत ही मेहनत लगता है। एक प्रोफाइल क्रिएट करके उससे बहुत सारा वीडियोस बनाना बहुत ही मेहनत लगता है, ठीक है। तो गाइस इसलिए बोल रहा हूँ आप आओ एंड इसमें मेहनत करनी है तो यूट्यूब पर आओ एंड उसमें मेहनत करो।
तो इस थैंक यू एंड मुझे जो बोलना है मैं बोल चुका हूँ, तो बाकी आपकी मर्जी।